Breaking Bad के पिछले सीजन में हमने देखा कि Walter कैसे अपनी Chemistry Knowledge का इस्तमाल करके धेर सारे पैसे कमाता है। उसने टूको के साथ अपनी पहले डील भी कंप्लीट कर ली थी। अगर आपने Breaking Bad का पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप सबसे पहले उसे देख लीजिए। क्योंकि Chemistry Teacher की ये कहानी दुनिया की कुछ बहतरीन कहानियों में से एक है। पार्ट वन का डिरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कहानी की शुरुआत वहीं से होती है जहां पिछली बार से छोड़ा गया था। हम देखते हैं कि वॉल्डर टूको से डील करके 70,000 डॉलर कमाता है और अब उसे उसका नया डिस्ट्रिबूटर मिल गया था। टूको ने वॉल्डर के लिए अपने आदमे के साथ जो किया था। उसे देखकर जैसी के पैरो तले जमीन किस गई थी। वो बिशारा डर के मारे काप रहा था लेकिन वॉल्डर यहां भी अपने दिमाग का इस्तमाल करता है। वो कार में बैठे बैठे उंगलियों पर वो सारे खर्चे गिन रहा था जो उसके मरने के बाल उसके परिवार को चलाने के लिए जरूरी थे। वोल्डर को अभी भी 60,37,000 डॉलर काम पड़ रहे थे जिसका मतलब था कि उन्हें टूको के साथ अगले 11 हफतों तक इसी तरह डील करनी होगी। वो दोनों वहां से जाने लगते हैं लेकिन तभी टूको उनके पास दुबारा आता है। हम देखते हैं कि जिस आदमी को उसने पीड़ा था उसकी सासे अभी भी चल रही थी। बस एक महीने पहले वॉल्टर अंडर वर्ड की इस दुनिया से पूरी तरह से अंजान था और जब से उसने इसमें पैर रखा है तब से वो तीन लोगों को बेवजा मरते हुए देख चुका था वो बहुत डरा हुआ था इतना कि उसके दिमाग में दिन रात बस यही चलता था कि कहीं कोई उसके परिवार को नुकसान ना पोजाए दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जैसी अपनी प्रोटेक्शन के लिए एक रिवॉल्बर खरीता है अगले दिन वोल्टर और जैसी की जब फिर से मीटिंग होती है तो वोल्टर देखता है कि जैसी बहुत डरा हुआ पूछने पर जैसे उसे बराता है कि कुछ लोग उसका पीशा कर रहे हैं और अक्सर देर रात को एक कार उसके घर के बाहर खड़ी रहती है जैसी कहता है कि टूको ने जो मर्डर किया है हम उसके आई विटनेस हैं वो देखना चाहता है कि वो हम पर भरुसा कर सकता है कि नह वोल्टर को भी डर लगने लगा था क्योंकि अगर उसे परदा चला कि उसका ब्रदर निलो एक D.E.A. एजेंट है तब वो उन्हें पका मार डालेगा जैसी कहता है कि हमें बिल्कुल नॉर्मल एक्ट करना होगा और इस हफते वो जैसे हमसे मैथ लेने आएगा हम उसे शू परदा है तो उसकी टीम इनिवस्टिकेशन के लिए चोरी की सिसीटी वुड़ेज निकालती है हैंक उन्हें दोनों को देखर हस रहा था क्योंकि उसे परदा चल गया था कि ये दोनों नौ सीखिये हैं और शायद ये उनकी पहली चोरी थी लेकिन उन्होंने जो केमिकल चो वो कहां पढ़ाता है उसके परिवार में कितने लोग हैं टूको उसके बारे में अब सब जानता था वोल्टर उनके डर से पूरी राज सोता नहीं और बाहर खड़ा होकर घर की चोकिदारी करता रहता है वोल्टर जैसी के पास दुबारा आता है और उसे कहता है कि हाँ पूरी सी भी अमाउंट किसी को भी मारने के लिए काफी थी वो अपने जाद कुछ कैस्टर सीट्स लाया था जिसे पीस कर वो दोनों रैसिंग बनाते हैं यह पोईजन इस पूरी कहानी का शायद सबसे इंपोर्टन किरदार है क्योंकि यह वोल्टर का हथियार था जिसे व जुनिया की कोई भी फोरेंसिक रिपोर्ट उसकी मौत का कारण नहीं पता पाईगी वो प्लैन बना ही रहते कि तभी वोल्टर को हैंक का फोन आता है हैंक एक मर्डर इंवेस्टिकिशन पर था और वो वो वोल्टर को डराने के लिए उसे उन लोगों की तजवीरे भीजता है जिनके मडल हुए थे वो दोनों जैसे उस फोड़ो को देखते हैं तो उनकी रूख आ पूरती है क्योंकि वो लाश टूको के आदमी की थी वोल्ट जैसे की गन उठाता है और वो तुरंत अपने घर जाता है लेकिन घर पहुंशकर वो देखता है कि वहां सब कुस ठीक स्काईलर बात प्रम में बैट कर नहा रही थी और वो वोल्टर को उसके पास बैटकर उससे बात करने को कहती है वोल्टर की आखों में अपने परिवार के लिए टूको का डर साफ साफ दिखाई दे रहा था उसका मूर रोने जैसा हो जाता है लेकिन तभी उसे बाहर से किस के लिए कहता है और वो उन दोनों को किड्नाप करके अपने अड़े पर ले कर जाता है दूसरी और हम देखने की हैंग को टूको के बारे में पता चलिया था और हैंग को शक था कि क्रेजी एट और पिछली रात हुए मर्डर्स के पीछे उसी का हाथ है वोल्डर के जाने के बाद कल रास से उसकी कोई खबर नहीं मिली थी स्काइलर जो बहुत गबराई हुई थी वो पुलेस को वाल्डर की मिसिंग रिपोट लिख वाती है स्काइलर उन्हें बताती है कि कलनात वालडर किसी से बात कर रहा था लेकिन जब हैंग उसकी फोई पाल उसकी कॉल हिस्टरी में दिखाई नहीं देती हैंग समझ जाता है कि वॉल्टर के पास दो फोन है और उसके दूसरे फोन के बारे में सकालर को नहीं पता हैंग भी उसे कुछ नहीं बताता क्यूंकि वो कुछ भी कहने से पहले वॉल्टर से बात करना चाता था टूको वोल्टर और जैसी को अपने साथ शेहर से दूर एक सुनसान रेकिस्तान में ले आता है यहां दूर दूर तक कोई परिंदा भी नहीं था और लग रहा थे कि वोल्ट इस बार बुरा फसा है दूसरी दरफ हम देखते हैं कि 24 गंटे पूरे होते ही सकाइलर शेहर भर में वोल्टर के मिसिंग की पोस्टर लगाने लगती है और अब पूरे महले को परदा चल गया था कि वोल्टर गया भुच चुका है हमें परदा चलता है कि टूको के फादर भी थें तो शायद हमें वोल्टर वर्ट की कहानी भी देखने को नहीं मिलती यहां वोल्टर को परदा चलता कि टूको न अपने दूसरे आदमी को नहीं मारा था खेर उसे जिसने भी मारा हो लेकिना पुलिस उसी की पीशे पड़ी हुई थी उन्होंना टूको के सभी अड़ो पर शापे मारे और उसका सब कुछ जब जब्त कर लिया टूको जब वोल्टर का आईडी कार देखता है तो उसे पहली बार उसका असली नाम परदा सलता है वो कहता है कि उसे इस धंदे में परिवार वारे लोग पसंद है क्योंकि उनके पास खोने के लिए बहुत कुछ होता है वो कहता है कि हम दोनों मेक्सिको चलते हैं वो मेरा इलाका है वहाँ तुम जितना चाहे उतना मैट बनाओ तुम्हे कोई हाथ भी नहीं लगा सकता वोल्डर अपने परिवार को नहीं छोड़ना चाता था पर उसे जल्दी परजलता है कि टुको उसे आप्शन नहीं बलकि ओर्डर दे रहा था टेंशन की मारे उसका सिर्फ फटने को हो रहा था इसलिए टुको मैट का बैकेट खोलता है वो देखता है कि इस बार मैट थोड़ी चिपचिपी थी पर जैसे उसे बनाता है कि ये हमारा स्पेशल बैच है और ये पिछले वाले से भी जारा सॉलिड है टुको कहता है कि वो अच्छा तो इसमें तुमने ऐसा क्या डाला है जैसे इतना बिकूफ था कि वो ठीक से जुट भी नहीं बोल पाता और कहता है कि इसके अंदर चिली पाउडर है इस सुनते ही टुको उस मैट को नीचे रख दीता है जिसमें उन्होंने राइजन मिलाया था उसे खतम करने का ये गोल्डन चांस था जोनोंने जैसी की वज़े से खो दिया था टुको को जिब नशा चड़ता है तो वो अपना आपा खो दीता है और वो जैसी को मारने लगता है इससे पहले वो जैसी को गोली मार दीता वोल्डर टुको को रोक लिता है और कहता है कि ये मेरा पार्टनर है इसके बिना में तुम्हारे लिए मैत नहीं बना सकता टूको वॉल्ट से कहता है कि या शाम मेरे चचेरे भाई मुझे लेने आने आने वाले हैं और अगर शाम तक तुम दोनों ने अपना मन नहीं बनाया तो मैं तुम्हारे पार्टनर को मार दूँगा सकाईलर जो वॉल्ट के गयब होने के बाद से स्ट्रेस लेने लगी थी उसे उसकी बहन मेरी की मूझे परणा चलता है कि वॉल्टर के पास दू सेलफोंस थे सकाईलर को लगने लगा कि कहीं वॉल्टर का किसी किसा था फैर तो नहीं या फिर कहीं वो उस लड़के से फिर से बात तो नहीं करने लगा जो उसे नशी दिया करता था यहाँ सकैलर जैसी के बारे में बात कर रही थी जिसके बाद हैंग पूछताज के लिए जैसी की घर जाता है जैसी की मॉम हैंग को बराती है कि उन्होंने भी जैसी को पिछले एक महिनों से नहीं दिखा हैंग को लगा कि जरूर दाल में कुछ काला है इसलिए वो अपने दोस को जैसी की कार का पता लगाने के लिए कहता है दूसरी तरफ वोल्ट और जैसी चुपके से टूको के खाने में राइसनी मिला दिते हैं लेकिन हेक्टर ने उन्हें ऐसा करते हुए देख लिया था और वो टूको को घंटी बजा कर ये बताने की कोशिश करता है कि वो उस खाने को ना खाए टूको पहले तो हेक्टर के इशारों को समझ नहीं बाता लेकिन हेक्टर अपने बेटी को बचाने के लिए वोल्टर की तरफ उंगली कर देता है वो घंटी बजाय ही जा रहा था जिस पर जैसी उसे कहता है कि मैंने टीवी का चैलन्ज चेंज कर दिया इसलिए शायद वो नाराज है टूको ये सुनकर जैसी को बहुत मारता है क्योंकि वो हेक्टर को जानता था और वो उसे कभी जूट नहीं बोलता टूको इससे पहले जैसी को मार डालता वोल्ट उसे कनफेस करता है कि उन दोनों ने उसे जहर देकर मारने की कोशिश की बस जितना कहकर वो दोनों उसे पर तूट पड़ते हैं वोल्ट के हाथ में टूको की रैफल थी लेकिन घबराड के मारे वो ठीक से निशाना नहीं लगा पाता पर तभी जैसी टूको को शूट कर देता है वो से वहीं पर मरने के लिए छोड़ देते हैं और वहां से भागने लगते हैं लेकिन तभी वो सामने से कार को अपनी और आता हुआ देखते हैं उस कार के अंदर हैंग था जो जैसी की कार को ट्रैक करता हुआ यहां तक पहुचा था हैंग देखता है कि उसके हाथों तो जैकपोट लग गया था क्योंकि उसके सामने टूको सलमांका खड़ा था हैंग उसे खुद को आरेस करने के लिए कहता है पर उन दोनों के बीच में क्रॉस फैरिंग होती है हैंग की पास ज़्यादा बुलेट्स नहीं थी इसलिए अपनी जन बचाने के लिए वो टूको का इंकाउंटर कर देता है वोल्ट ने हैंग का ये रूप पहली बार देखा था वो बहुत डर जाता है और हैंग की नजरों से बचते बचाते वो दवे पाउं वहाँ से भाग जाते हैं वो दोनों पिछले तीन दिनों से गायब थे और अकर वो बस ऐसी है घर चले जाते तो पुलिस को उनके उपर शक हो जाता वोल्टर ने अपनी कमवैक स्टोरी बना ली थी वो एक ग्रोस्टी स्टोर में जाकर बिना कपड़ों के खड़ा हो जाता है और जब पुलिस को वोल्टर के बारे में पड़ा चलता है तो वो उसे तुरंथी होस्पिटल में भरती करवा देते हैं वोल्टर दिखावा करता है कि उसकी मेंटेल कंडिशन कुछ ठीक नहीं है और उसकी यालाज भी आजकल कुछ ठीक नहीं रहती अब क्योंकि वोल्टर एक कंफर्म कैंसर पेशन्ट था इसलिए उसे जारा सवाल जवाब नहीं किया जाता लेकिन उसे अब अगले तीन से चार महिनों तक इसी होस्पिटल में रहना था क्योंकि उसका केस बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था दूसरी तरफ पुलिस जैसी की घर के बाहर चकर काट रही थी जैसी उनके जाने के बार चुपके से अपने घर के अंदर जाता है और मेथ बनाने के लिए उन्होंना जो एक्क्यूपेंट्स और केमिकल सीउस किये थे उन्हें अपने दोस बैजर की मरस से ठिकाने लगा दिता है इसके बार जैसी मेंडी नाम के एक प्रोस्टिटूट के पास जाता है उसके प्लैन के अकॉर्डिंग बैजर पुलिस को फोन करता है और बस कुछे घंटों में पुलिस जैसी को उसके बताई हुए लोकेशन पर अरेस कर लेती है हैंक जैसी से उसकी कार के बारे में सवाल जवाब करता है जो से टूकों के पास मिली थी जैसी कहता है कि वो पिछले तीन दिनों से मेंडी के साथ था और इस बीच उसकी कार के साथ क्या हुआ उसे नहीं पता हैंक जैसी को उसके पैसे दिखाता है जो से उसकी कार में मिले थे वो पैसे वैसे तो जैसी के ही थे लेकिन ये लारच करने का सही समय नहीं था हैंक मैंडी से भी पूछतास करता है लेकिन वो भी हैंक को वही कहानी बताती है जो जैसी नों से बताई थी जैसी को लगा कि वो बच गया लेकिन तभी हैंक हैक्टर को ले आता है हैक्टर ने सब कुछ अपनी आखों से देखा था वो चारा तो वो पुलिस को सब कुछ बदा सकता था लेकिन वो ऐसा नहीं करता और ये देखर जैसी परिशान से ज़ादा हैरान था कि अभी अभी ये जो हुआ है ये कोई शमतकार तो नहीं आखरे में जब पुलिस को उससे कोई जनकारी नहीं मिलती तो उन्हें जैसी को मजबूरन छोड़ना पड़ता है जैसी वोल्टर को फोन करता है और उसे बताता है कि पुलिस ने उससे क्या-क्या पूछा अच्छी बात ये थी कि हैंको वोल्टर की उपर शक नहीं हुआ था वोल्टर जैसी को और मैथ बनाने के लिए कहता है क्योंकि उसके लिए कुछ नहीं बदला था वो अभी भी कैंसर से मर रहा था और उसे पैसो की ज़रूरत थी वोल्टर को होस्पिटल से बाहर जाना मना था और अगर उसे बाहर जाना है तो उसे प्रूफ करना होगा कि वो मेंटली पुरी طरس से स्टेबल है वोल्ट का साइकाट्रिस्ट में अपने कपड़े भी पूरे होसो हवास में उतारे थे वॉल्ट उसे मैथ और टूको को छोड़ कर सब कुस सच सच बता दीता है क्योंकि वो जानता था कि एक साइगार्टरिस कभी अपने पेशन की नीजी जनकारी बिना उनके मरजी के उनके परिवार वालों के साथ साज़ा नहीं करते हैं ये सब सुनने के बाद डॉक्टर से क्लीन चिट दे देते हैं और वॉल्टर को हॉस्पिलल से डिश्चार्ज कर दिया जाता है डिशार्ज होने के बाद वोल्टर जैसे से मिलने जाता है वो दोनों सिधे तोर पर एक दूसरे से नहीं मिलते क्योंकि वोल्टर को 20 मिन्ट से जादा घर से बाहर रहना अलाओड नहीं था वोल्टर और मैथ बनाना चाहता था लेकिन उन्हें थोड़े दिनों के लिए अंडरगाउंड होना पड़ेगा क्योंकि बाहर का माहौल बिल्कुल भी ठीक नहीं था जैसे उससे अपने पैसों की समस्या का जिकर करता है लेकिन वोल्ट उसकी बातों पर गौर नहीं करता और वहां से चला जाता है इतना सब कुछ करने के बाद अब उसे फिर से अपनी वाइफ का भरोसा जीतना था इसलिए वो फिर से नॉर्मल बनने की कोशिश करता है वोल्ट उनके लिए ब्रेकफस्ट बनाता है घर के सारे जूठे बरतन साफ करता है और तो और सकैलर को अपने दूसरे फोन के बारे में एक बढ़िया सी जूठी कहानी भी सुनाता है सकैलर उसकी बातों को सुन रही थी पर तभी को अचानक से उठकर घर के बाहर चली जाती है दूसरी जरफ हम देखते हैं कि जैसी के पास एक सरकारी नोटिस आता है जिसमें लिखा था कि उससे अपना घर खाली करना होगा जैसी के माबाब उसे खुद घर से बेदखल कर रहे थे उन्होंने उसे कई बार सुधरने का मौका दिया लेकिन जैसी अपनी बुरी आदव से बाज नहीं आ रहा था उपर से उसकी मा को जैसी के बेस्मेंट में ड्रक्स बनाने के सारे क्यूपेंट्स मिले थे जिसकी उन्होंने सबूत के तोर पर तस्वीरे खीच ली थी जैसी के पास बहस करने के लिए कोई पॉइंट नहीं था इसलिए उसे मजबूरन घर को खाली करना पड़ता है वॉल्ट के घर में भी कुछ ठीक नहीं चल रहा था क्यूंकि शाम को जब सकाइलर आती है तो वो वॉल्टर को नहीं बढ़ाते कि वो पूरे दिन कहां पर थी इसी ज़रा वो हर दिन घर के बाहर जाती थी एक दिन जैसी वॉल्टर को मदद के लिए फोन करता है लेकिन वॉल्टर उसका फोन नहीं उठाता और जब दोनों में बात होती भी है तो वो फोन पर एक दूसरे के उपर चिला रहे थे जैसे अपने सभी दोस्तों को फोन करता है लेकिन कोई भी उसकी मरत करने को तयार नहीं था उसके सभी दूस्त लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे थे और कोई भी उसकी जैसे आदमी के साथ रिष्टा नहीं रखना चाहता था जैसे की पास अब रहने के लिए च्छत नहीं थी इसलिए वो देर रात को चुपके से गराज मिजाता है अंदर गुशने की कोशिश में वो एक टॉलेट में गिर जाता है जिसकी ओज़े से उसके पूरे शरीर से बदबू आ रही थी अगली सुबह जब उसकी यहां खुलती है तो गराज के मालेक उसके सिर पर बंदूक तान कर उसे वहाँ से बाहर जाने के लिए कहता है जैसी उससे वादा करता है कि वो उसे उसके पैसे दे देगा लेकिन मालिक उसकी बात नहीं सुनता और उसे वहाँ से दुदकार कर भगा दिता है और रो को परदा चलता है कि उस वैन में जो मैतलमिन का कंटेनर था उसकी कीमत लाखों में थी लेकिन इससे पहले वो कुछ समझ पाता हम देखते हैं कि इसी बीच वोल्ड की नजर जैसी की उपर पड़ती है जो उसके घर के बाहर पूरी की पूरी मैथ लैब लेकर खड़ा था वोल्ड जैसी के पाज आता है और उस पर चिलाने लगता है क्योंकि उसने उसे बड़ी से बड़ी मजबूरी में भी उसकी घर आने से मना किया था जैसी को अपने खर्च में बस थोड़े से पैसे चाहिए थे लेकिन वॉल्ट उसे फूटी कोड़ी देने से भी मना कर दीता है ये सुनकर जैसी को उसके पर बहुत गुसा आता है और वो वल्ड को मारने के लिए उस पर कूद बड़ता है जैसी दिल का बुरा लड़का नहीं था बस वो थोड़ा बेकूफ था वो वल्ड को नहीं मारता जिसके बाद वल्ड को भी समझ आता है कि उसे पैसों की सच में जरूरत है वॉल्ट उसकी मजबूरी को ध्यान में रखते हुए आपने हिस्से के पैसों में से कुछ पैसे जैसी को दे देता है और उन दोनों ने एक दूसरे को जो अनाप शना बोला था उसके लिए वो एक दूसरे से माफी मांगते हैं इसी तरह दिन भी जाते हैं और देरे-देरे वॉल्ट अपने ही परिवार में एकदम अखिला हो जाता है सकाइलर उससे इतना नराज थी कि वो उससे बात करना बंद कर दीती है और सबसे चिंदा जनक बात ये थी कि वॉल्ट के पैसे देरे-देरे खतम हो रहे थे हैंक अपने बॉस को बराता है कि इस गेम में एक नए आदमी ने एंट्री ली है और लोग उसे हैजनबर की नाम से जानते हैं हाला कि उसे खुद लग रहाते कि ये बस हफोय हैं हैंक ने शहर में ड्रग डिस्टिविशन रोकने के लिए जो अपना योगदान दिया था उसे मद्य नजर रखते हुए उसका बॉस उसे परमोट कर दीता है और अब हैंक हो और भी बड़ी ट्रास्क फोर्ट के साथ मिलकर काम करना था हैंक बाहर से तो काफी खुश था लेकिन हम देखने कि उसे लिफ्ट में पैनिक अटाक आने लगते हैं दूसरी तरफ जैसे उस गराज के मालिक के पाश आता है वो उसे पिछली बार के लिए माफी मांगता है और उसे उसके सारे पैसे विफ्ट इंटरस लोटा दिता है वॉल्ट के पैसों से उसने अपने लिए पुरानी कार भी खरी ली थी और वो अपने सारे उधार भी चुका दिता है जैसी को रहने के लिए घर चाहिए था यसलिए वो किराय की घर की तलाश करता है उसे एक घर मिल भी किया था लेकिन उसकी ओनर जीन जैसी के बैक्राउंड की वज़े से उसे घर देने से मना कर देती है जैसी उसे सब को सच सब बता देता है और कहता है कि अब वो सुधर शुका है यहां तक कि वो से एक्स्ट्रा मनी और चार मेने का एडवांस भी देता है जिसके बार जीन उसकी बातों से कन्विंस हो जाती है और जैसी को वो घर मिल जाता है पैसे कमाने के लिए वोल्ट एक बार फिर से मैथ बनाना शुरू कर देता है वो जैसी से कहता है कि अब हमें इस बिजनस में कोई नया टूको सलमांका नहीं चाहिए अब से वही होगा जो हमने शुरूआत में तैय किया था मैं दिन में मैथ बनाऊंगा और तो मुसे रात में बेचोगे पर जैसी ये सब करके पुलिस की नजर में नहीं आना चाहता था उन्होंने टूको को मार कर मारकेट में मैथ की सप्लाई बिलकुल खतम कर दी थी और जैसी टूको की तरह एक डिस्टिब्यूटर बनना चाहता था वो अपने सभी दोस्तों को इकठा करता है और बताता है कि उन्हें उसका बनाएगवा मैथ बेचना है जिसके बदले उन्हें हर विकरी का कुछ हिस्सा दिया जाएगा इसके बाद उसके दोस्त रात में लोगों को मैथ बेचना शुरू कर दीते हैं पहली बार जैसी का कोई आइडिया काम कर रहा था और थोड़ा ही सही लेकिन वो कुछ पैसे बना पा रहे थे जैसी जब वॉल्टर को उसके हिस्से के पैसे देता है तो वॉल्टर देखता है कि उसके अंदर हजार डॉलर कम थे जैसी उसे बराता है कि कल रात स्किनी पीट को किसी ने लूट लिया बस इसलिए पैसे थोड़े कम है वॉल्टर इतना तो समझ गया था कि आज उन्होंने स्किनी पीट को लूटा है कल वो किसी और को लूटेंगे वॉल्ट जैसी को एक गन देता है और उसे कहता है कि जाओ उन लोगों को सबक सिखा कर आओ वो कहता है टूको कैसा भी था लेकिन उसे इस बिजनस की समझ थी उसे पता था कि ये बिजनस सिर्फ डर से चलता है इसके बार जैसी अपने दोस्से उस आदमी के बारे में पूछता है जिसने उस रात उसके पैसे लूटे थे अब बहुत जादा समझाना थे कि वो आदमी बहुत खतरनाक हो इसलिए जैसी बहुत डरा हुआ था उसके हाथ में बंदूख थी लेकिन फिल भी उसके हाथ कांप रहे थे वो कुछ दिर के लिए उसके घर का दरवाजा खटकटाता है लेकिन जब कोई गेट नहीं खोलता तो जैसी खिड़की तोड़कर अंदर घुज आता है उस आदमी का पूरा खर विखरा हुआ था और पूरे घर से बहुत गंदी बद्बू आ रहे थी जैसी वहाँ कुछ ऐसा देखता है जिसकी उसे जरा भी उमीद नहीं थी उस अकेले बंद कमरे में उसे एक छोड़ा बच्चा दिखाई दिता है जिसे उसकी माबाप उहें छोड़कर चले गए थे जैसी देखता है कि वह बच्चा बहुत भूगा था इसलिए वह उसे कुछ खाने को दिता है यहां हमें जैसी के एक अच्छी साइट देखने को मिलती है और हमें पारा चलता कि जैसी ने अपने लिए चाहे कितने भी गलात काम किये हो लेकिन वो दूसरों के लिए हमीशा से अच्छा था जैसे उस आदमे के वापस लोटने के नज़ार करता है और उसके वापस लोटते हैं वो उसके उपर हमला कर दिता है हम देखते हैं कि वो दोनों बहुत कमजोर थे इसलिए अब जैसे के अंदर से भी डर निकल चुगा था दूसरी और हम देखते हैं कि ग्रेचन वोल्टर का हाल चाल लेने के लिए सकालर को फोन करती है सकालर ग्रेचन को उसकी मनत के लिए थेंक्यू कह रही थी पर ग्रेचन को कुछ भी समझ नहीं आता वो वोल्टर के घर आती है और उसे बरस अलता है कि वोल्ट ने अपने परिवार से जूट बोला था कि वो और एलेड उसके इलाज का खर्च उठा रहे हैं जबकि वोल्ट ने उससे पैसे भी नहीं लिये थे वोल्ट ग्रेचन से रिक्वेस्ट करता है कि वो इस करेर को कुछ ना बताए लेकिन ग्रेचन उससे बहुत गुस्सा थी वो कहती है कि तुमने अपने परिवार से जूट क्यों बोला वोल्टर ग्रेचन से कही बार माफी मांगता है और कहता है कि यह तुम्हारा मैटर नहीं है, तुम प्लीज इसे दूर रहो ग्रेचन ने वॉल्टर का ये रूप पहले कभी नहीं देखा था वो मरने की कगार पर था, फिर भी वो अपने परिवार से जुट बोल रहा था और पतन इतने सारे पैसे कहां से ला रहा था वॉल्ट कहता है कि तुम क्या शाती हो, कि मैं पैसो के लिए तुम्हारे पैर पढ़ू तुमसे पैसो की भीक मांगू, वो कहता है कि वो ऐसा नहीं करेगा, तुम भाड में जाओ वहीं दूसरी तरफ जैसी उन दोनों से अपने पैसे मांगता है, पर उन दोनों ने नशे में अपनी सुधभुध खो दी थी वो आदमी जैसी को बढ़ाता है कि कुछ महने पहले उसने एक एटियम लूटा था, और उसके अंदर धेर सारे पैसे हैं जैसी यहां बिलकुल भी खतरे को भाप नहीं पाता, क्योंकि उस आदमी ने उस एटियम को चोरी करते वक्त एक हटे कटे आदमी का मर्डर किया था, तो ऐसे मैं जैसी उसके लिए किस खेत की मूली थी, उन्हें बस उसे मारने के लिए एक अच्छे मौकी की दलाश थी, व जैसी ही मौका मिलता है, वो जैसी पर हमला कर देती है, और एक ही ओवार में वो भी होश हो जाता है, वहां वोल्टर जब अपने घर आता है, तो उसे परदा चलता की ग्रेचन ने सकैलर को फोन किया था, यहां वोल्टर की पसीने चूट रहे थे, लेकिन जब वो सकैलर से तो उसे परदा चलता है कि ग्रेचन ने जूट से अपना नाम साफ करने के लिए सकैलर को वोल्टर की लाज के लिए और पैसे देने से मना कर दिया था, और इसके अलावा उसने उसे कुछ नहीं बताया, वोल्टर यह जानने के बार चैन की सांस लेता है, और सकैलर को दिला सब सोच समझ कर ही किया होगा, जैसी को जब होश आता है तो वो देखता है कि उसकी गानाम उस आदमी के हाथ में थी, वो दोनों बहुत नशे करते हैं और उस एटियम को खोलने की कोशिश करते हैं, जैसी चुप-चप जमीन पर पढ़ा रहता है, क्योंकि अगर वो डर गया था, पर वो मौका पाती वहां से भागने की कोशिश करता है, हम देखते हैं कि उस एटियम से अचानक सही रेर सारे पैसे गिरने लगते हैं, जैसी का तो यहां पर जैकपोट लग गया था, वो फड़ा वड़ सारे पैसे बटोर लेता है, और वहां से भागने लग पर तभी उसे वो बच्चा याद आता है, वो उस बिशारे को ऐसी ही मरने के लिए नहीं छोड़ सकता था, जैसी पुलिस को फोन करता है और उस बच्चे को कंबल उड़ा कर उसे घर के बाहर बैठा दिता है, वो चाहता था कि उस बच्चे को अच्छी जिंदगी मिले और उसके लिए वो अपनी तरफ से बस इतना ही कर सकता था, आज जैसी ने जो किया था, उसकी वज़े से उसकी जिंदगी पूरी तरह से बदलने वाली थी, लेकिन उसके बारे में हम इस वीडियो के तीसरे पार्ट में बात करेंगे, ब्रेकिंग बैट का तीसरा भाग कल अप झाल